हेलो नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो के दर हम फिर से अन्बॉक्सिंग फुल डीटेल रिव्यू लेके आगा है इस TWS i9S एयरबर्ड की दोस्तों क्या आपको ये एयरबर्ड लेना चाहिए 499 रुपे में क्या आपको ये लेना चाहिए आपको ये कैसी बैटरी लाइफ देगा कैसा आपको साउंड यहां पर देने माला है और साथी साथ दोस्तों यहां पर मैं सब कुछ यहां पर क्लियर पहले ही कर दूँ कि ये जो TWS आप देख रहे हो बताऊंगा कि क्या 499 रुपे में ये आपको वो साउंड वो बैटरी लाइफ वो क्वालिटी देगा जो कि आपको एक 1200 वाला देता है मतब सब कुछ अच्छे से समझाओंगा तो वीडियो को एंड तक देखते रहे है तो दोस्तों यहां पर I9S TWS ब्रांड का जो कॉपी बॉक्स है कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाता है मैं यहां पर बहुत ज़्यादा प्रीमियम तो नहीं कहूंगा क्योंकि यह कॉपी ब्रांड है तो अगर बॉक्स पर इस सारा पैसा खर्च कर देगा तो एयर बर्ड किस कॉलिटी का होगा आप सोची सकते हो तर साइड में आपको i9S की ब्रांडिंग मिल जाती है बिल्कुल एकदम उरिजिनल जैसी ही आपको ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है बॉक्स की पीछे साइड देखे तो यहां पर आपको बैटरी कैपसिटी मेंसन की गई है 3.7 वाट 16 mAh की आपको बैटरी देखने को मिल जाती है टाकिंग टाइम की बात करें तो 2-3 गंटे लिखी गई है लेकिन क्या वाकई में 2-3 गंटे चल पाता है वीडियो को देखिए समझ में आ जाएगा तो यहां पर आपको सबसे पहले आपको अपको अपको देखने को मिल जाता है यहां पर आपको ब्लू कलर का यहां पर एक प्लास्टिक जैसा आपको लपेट कर दिया गया है तो हम इसे plastic को हटा लेंगे अब हम रखते हैं airboard को side में यहाँ पर एक plastic दिया गया है airboard के नीचे तो इसको हटाने पर यहाँ पर कुछ चीज़ें और भी दिगई है जैसे यहाँ पर आपको एक मिल जाता है user guide यहाँ पर आपको Chinese language में भी लिखा गया है और साथ ही साथ English में भी लिखा गया है तो इसको भी रखते है side हम आप सारी चीज़े इस वीडियो के अंदर बताऊँगा तो इसको भी side रख देते हैं उसी के साथ दोस्तों यहाँ पर इसके अंदर कुछ और rubber का है तो bag उतना अच्छा तो नहीं कोँगा लेकिन ठीक ठाक है इस price के अंदर और दोस्तों bag के साथ साथ आपको एक hook मिल जाती है इस hook को आप अपने bag में फसा कर आप अपने कमर में या फिर बोले तो कहीं पर भी टांग सकते हो जो की मेरे ख्याल से काफी ज़्यादा अच्छा है तर सब कुछ साइड रखते हैं लगबग ठीक ठाक quality के आपको हर चीज मिल जाती है लेकिन अब हम लेते हैं अपना main airboard देखते हैं airboard की quality airboard की sound quality airboard की यहाँ पर battery capacity तो लेते हैं simply हम अपने airboard को तो airboard की जो यहाँ पर color है वो white मिल जाता है airboard की size ठीक ठाक है बिल्कुल कान में मैं पहनता हूँ तो बिल्कुल fit हो जाता है और साथी साथ दोस्तों लगता भी नहीं है कि एक copy brand है देखने में बिल्कुल ठीक ठाक लगता है इस price के अंदर build quality के बाद करें finishing की तो यहाँ पर आपको बिल्कुल भी देखने में यह नहीं लगेगा कि copy brand है आपको बिल्कुल अच्छा सा feel होने वाला है अब हम बात कर लेते हैं जोस्तों यहाँ पर इसके buttons की controls की तो यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको इसे connect करा होगे तो दोनों एरवर्ट एक साथ connect भी हो जाते हैं इस price के अंदर क्योंकि इस price के अंदर अगर आप कोई और भी copy brand लेते हो तो वहाँ पर एक के साथ एक ही connect होगा यानि एक Bluetooth एक mobile के साथ एक ही आप connect करा सकते हो यानि एक कान में ही सुन सकते ह इसा नहीं है आप एक phone के साथ दोनों को ही connect करा के दोनों में ही गाने सुन सकते हो और बाते कर सकते हो और दोस्तों उसी के साथ यहाँ पर आपको inbuilt microphone भी मिल जाता है तो आप बटन के मदद से call receive कर सकते हो call को यहाँ पर receive करके आसानी से बाते कर सकते हो राइडिंग करते व ही देते हैं तो यार दोस्तों मैंने इसे लगबग 10 दिन से यूज किया तो यहाँ पर जो इसकी sound की quality है मैं कहूंगा यार उतना अच्छा नहीं है not too bad यहाँ पर आपको sound की quality जो है वो average देखने को मिलती है sound की quality मैं यह नहीं कहूंगा बहुत जाद आच्छा है बट आपको जो sound की quality इस copy brand के अंदर मिलती है दूसरे copy brand के अंदर साहद यह आपको देखने को मिले दूस्तों जब मैं इसके sound की quality को चेक कर रहा था तो यहाँ पर मैं बिल्कुल surprise हो गया मैं बिल्कुल impress हो गया because इतने comprise में कोई भी copy brand इतनी अच्छी sound नहीं दे सकता यहाँ पर vocals काफ की clear मिल जाता है loud मिल जाता है और bass की बात करो तो bass आपको balance मतलब बहुत जादा नहीं मिलेगा ठीक ठाक bass भी देखने को मिल जाता है मैं बहुत जादा नहीं कहूंगा ठीक ठाक bass और ठीक ठाक ही आपको music देखने को मिल जाता है साथी साथ आपको microphone की जो sound होगी यानि कि गंटे का बैटरी बैकप जो की बिल्कुल बेकार सा है अगर आपका बजट बिल्कुल कम है 400-500 है तभी आप इसे बाई करना वरना मैं रिकमेंट करूंगा आप इसे बाई मत ही करना दोस्तों तो यह रहा मेरा एक ट्रू रिव्यू अगर आप इसे खरीद नहीं है तो आप इ कर सकते हो लेकिन फिल बियार ऐसा कॉपी मैंने पहले बार देखा बहुत सारी अच्छी चीज़े इसके अंदर देखने को मुझे मिली मतब साउंड क्वालिटी और अच्छी है लेकिन बैटरी की जो लाइफ है वो थोड़ी कम है तो बस यार आई होप आपको यह वीडियो लाइक करना सेर करना चैनलों को सब्सक्राइब करना एंड प्रेस करना बेल आइकन तो बिल देख नए वीडियों को साथ तक लिए बंदी मात्रां